अगर आप ब्लेक होल में गिर गए तो क्या होगा चलिए दोस्तो हागे देखते हैं अगर आप ब्लेक हॉल में गिर जाए तो क्या होगा यहाँ फ्री फॉल जैसा होगा आप इसमें गिरेंगे तो बीना जटके गिरते ही चले जाएंगे यहाँ एक अंधहिन यात्रा होगी फ्री फॉल को आइस्टाइन ने हैपी एस थोट कहा है शायद आप सोचते होंगे कि आपकी मौत हो जाएगी लेकिन ऐसी स्थिती में आपके साथ इससे अलग कई और चीज भी हो सकती है ब्लेक हॉल स्पेस वो जगह है जहां बहुती विगनान का कोई नियम काम नहीं करता ब्लेक हॉल का गुरुत्वा कर्शन बहुत शक्तिशाली होता है इसके खिंचाव से खुछ भी नहीं बज सकता अगर यह ब्लेक हॉल सुर्य से भी काफी बड़ा है तो इसमें आप अपना पूरा जीवन बीता सकते है पर आपकी कोई हिच्छा काम नहीं करेगी आप पीछे मुड कर भी देख नहीं सकेंगे और आप दूसरी और पलड भी नहीं सकते अगर आप ब्लेक हॉल की चपेट में आ गए तो आपके साथ दो चीजे हो सकती है या तो आप दुरन जलकर राख हो जाएंगे या फिर आप बीना किसी नुक्सान जेले ब्लेक हॉल में फसे जाएंगे अभी तक तो सभी यहीं जानते थे कि ब्लेक हॉल से निकलना संभव है लेकिन बहुतिक विग्णनी स्टीफंग होकिंग का कहना है कि ब्लेक हॉल की गहरी खाई से निकल पाना संभव है ब्लेक हॉल ऐसी खगोली यह चीज है जिसमें प्रकाश भी प्रवेशने के बाद बाहर नहीं निकल पाता यहां अपने उपर पढ़ने वाले सारे प्रकाश को अउशोशित कर लेता है ब्लेक होल के बाहरी हिस्से को इवेंट होरीजोन कहते है क्वांटम प्रभाव के कारण इससे गरम करण टूटकर ब्रह्मन वे फैलने लगते है स्टीफन होकिंग की खोच के मुताबित होकिंग रेडियेशन के चलते एक दिन ब्लेक होल पूरी तरव द्रव्यमन मुक्त होकर गायब हो जाता है जब आप ब्लेक होल के अंदर पहुंचते है तो इसका केंदर असीम धुमावदार होता है जिसमें आप फंसकर रह जाएंगे वहाँ आकर समय और स्पेस दोनों अपना अर्थ खो देते है और भहती विग्णान का कोई नियम काम नहीं करता दोस्तों आपको ऐसा लगता होगा कि ब्लेक होल वास्ते में कोई काला बड़ा छेदे लेकिन ऐसा नहीं है यह तो मरे हुए तारों के आउशेश है करोडों और वो साल के बाद जब तारे खत्म होते है और ब्लेक होल का जन्म होता है जब तारे तबा होते हैं तब उनके परदात अंतरिक्ष में फैल जाते है इन पलों की चमक खिसी गेलख सी जहसी होती है तबा हुए तारे में इतना आकर्शन होता है कि उसका सारा प्रदात आपस में बहुत गहनतासे सिमर जाता है और एक छोटे काले बॉल के आकरोती ले लेता है यही ब्लेक होल होता है जितने ज़्यादा प्रदस इसके अंदर आते है इसका आकर्शन और भी बढ़ जाता है अगर आप बलेक होल में गिर गए तो यहां पहुशने के बाद क्या होगा यह कोई नहीं जानता क्योंकि वहां कोई भी नहीं पहुँच सका कोई दूसरा यूनिवर्स आ जाएगा या फिर सब कुछ भूलकर नई दुनिया में पहुच जाएंगे यह रहस्य में अभी तक बना हुआ है दोस्तो ऐसे ही मज़ेदार फैक्स वीडियोज देखने के लिए हमारी चैनल इंट्रेस्टिंग फैक्स इन हिंदी को सब्सक्राइब करे और यह वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक और कमेंट करे और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद